हम जो डिस्कस कर रहे हैं वो है Barren Highland Ecosystems in Pakistan, how does they work. इसमें जो है वो डिफरेंट फूड चेन्स हम अभी तक डिस्कस कर चुके हैं, उसको इन डिटेल इन डेप्थ देख चुके हैं कि जो Barren Highland जो जोन है हमारा वो स्नो कवर्ड माउंटेन्स पर मुश्तमिल है, डिफरेंट पीक्स हैं, हमने आपसे बहुत सी चीज़ें इसे शेयर की हैं। और फिर जो है वो एक एओलाइन जोन जो था, इको जोन जो है जो कि 6700 मीटर तक एक्सटेंड होता है, वहाँ पर हमें जो है वो कहीं ज़िंदगी नज़र आती है। वहाँ पे आपसे जो है वो पहले भी जो है डिस्कस किया कि वहाँ पे बहुत सारे जो है जो परिंदे हैं जो कि उस स्नो और बहुत फ्रीजिंग टेम्परेचर को विथस्टैंड कर सकते हैं, वो वहाँ के लिए अडॉप्टेड हैं, वहाँ पे ज़िंदा रहते हैं, वहाँ पे रिप्रोड्यूस करते हैं। वहीं से जो बहुत सारे डेड इंसेक्ट्स हैं या प्लांट मटेरियल्स हैं और स्पाइडर्स वगैरह हैं, माइट्स वगैरह हैं, उनको एज अ फूड जो है वो इस्तेमाल करते हैं। और ये फूड जो है वो जो नीचे से एक तूफ़ान बाद बारां जैसे चलता है, हवाएं चलती हैं जो है वो गर्म होकर ऊपर उठती हैं, ये चीज़ें वो साथ लेकर जाती हैं, उनसे वो अपने वो घोंसले बनाते हैं, वहाँ पे अंडे देते हैं और नेचर उनको जो है वहाँ पे लिमिटेड फूड सोर्सेज की वजह से जो है उनकी पॉपुलेशन को जो है वो लिमिटेड कर देती है। उन्हीं में से जो है वो हिमालयन आइबेक्स जो है जो आपको यहाँ इसमें नज़र आ रहा है, जिस वक्त जो है वो शॉर्ट समर होता है उस वक्त ये वाली सूरत हाल होती है कि घास ज़रा थोड़ी ज़्यादा नज़र आती है, ये ग्रीन पैच जो है वो ज़रा ज़्यादा नज़र आता है, तो ये हिमालयन आइबेक्स उस पर फीड करता है। इसकी पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए स्नो लेपर्ड जो है वो इसके ऊपर जो है वो फीड करता है। और जिस वक्त स्नो है तब भी ये देखें हिमालयन आइबेक्स जो है वो जो पैचेस की फॉर्म में जहाँ कहीं पर वो डेपोजिशन जो है वो प्लांट मटेरियल की और वो तमाम जो मटेरियल था जिसमें बहुत सारे जो इंसेक्ट्स थे, डेड इंसेक्ट्स थे, जो डिप्टीरियन इंसेक्ट्स थे, उनके विंग्स थे, उनकी बॉडीज़ थी, जो प्लांट मटेरियल था वो जहाँ पे डेपोजिशन ज़्यादा हो गई थी वहाँ पे थोड़ा थोड़ा जो है वो घास पैचेस की फॉर्म में हो गया। तो ये जो है वो उसको जो है खोद कर जो है वो खा रहे हैं, ये उनका फूड है। इस तरह यहाँ पर जो है वो अल्पाइन जो थे कफ ये जो थे वो हमने इससे पहले जो थे वो जो बर्ड्स थे वो देखे। और इसके बाद ये अल्पाइन स्विफ्ट्स हैं, ये बड़े जो है वो फास्ट फ्लाइंग जो है वो इंसेक्ट्स हैं, परमानेंट स्नो जोन में जो अपने जो नेस्ट है वो बना के रखते हैं। इसमें ज़रा देखिए कि ये आगे से इनके जो पर हैं बिल्कुल जो है वो कर्व है, यानी कि जो बहुत ज़्यादा तेज़ हवा है उसमें रुकावट ना बने, बल्कि वो एक जो है वो उसको स्मूथली उसके ऊपर से गुजर जाए। उसके अलावा जो है इनकी जो दुम है पीछे वो बहुत चौड़ी नहीं होती कि वहाँ पे उसको एयर को बैलेंस करना पड़े, बल्कि ऐसे नैरो सी है। और ऊपर से तो आपको ये जो है वो ग्रे से कलर का नज़र आए, लेकिन नीचे से जो है ये इसकी जो थ्रोट और जो बेली रीजन है वो वाइट होता है, बड़ा जो है वो।
तेज़ फ्लाई करने वाला जो है ये बर्ड है और इसकी जो फ़्लाइट है जहाँ पे इसका नेस्ट है वहाँ से बहुत नीचे तक ये आता है ताकि अपनी जो खुराक है उसको ढूंढ सके और जो है वो अपने जो है अपने आप को ज़िंदा रख सके। इस तरह जो है वो इससे पहले भी जो हमने ज़िक्र किया कि ये जो हमारे पहाड़ी सिलसिले हैं जहाँ स्नो है, ये हमारा एक जो है वो मुस्तकिल एक सोर्स ऑफ जो है वो वाटर है हमारे पूरे पाकिस्तान के लिए। हमने इसमें जो है दरियाए गिलगित और दरियाए सिंध को जो है वो मिलते हुए और उसके बाद जो है एक दरियाए सिंध को जो है वो बनते हुए देखा है। तो ये मेल्टिंग ऑफ जो है वो आइस की वजह से। अब जिस वक्त ये जब आइस मेल्ट होती है और नीचे की तरफ आती है तो बहुत सारे जो है जो स्टीपी साइड होती है माउंटेन्स की, वहाँ से बहुत सारी टॉप जो लेयर है सॉइल की, जो लूज स्टोन्स वगैरह हैं वो साथ ले आती है। और जिस वक्त कोई चीज़ जो है वो ऊपर से नीचे की तरफ आएगी तो हमेशा वो यूँ ऐसे जैसे फ़ैन की तरह फैल जाती है। ये इस तरह जो है वो जिसको हम कहते हैं टेलस, और ये जो है वो एलुवियल जो है वो टेलस होते हैं, मींस एलुवियल सॉइल होती है, बहुत फर्टाइल सॉइल होती है। तो मॉइस्चर वहाँ होता है, वहाँ बहुत सारी जो है वो सीड्स होते हैं जो ग्रो कर जाते हैं जो वहाँ पे। तो अगर जो है वो और ऐसे जो है वो हमें नीचे जब वो सीड ग्रो करते हैं और वो मॉइस्चर होता है तो आहिस्ता आहिस्ता वो एक बड़े थिक फॉरेस्ट में जो है वो कन्वर्ट हो जाता है। इस तरह के जो फॉरेस्ट हैं वो हमें गिलगित बल्तिस्तान में बड़े लग्जूरियंट फॉरेस्ट नज़र आते हैं जो अब बहुत रेयर होते जा रहे हैं क्योंकि वो एरिया जो है वो अर्बनाइजेशन की तरफ जा रहा है या वही वाला जो हिस्सा है उसको जो है एग्रीकल्चर पर्पसेस के लिए जो है वो इस्तेमाल किया जा रहा है। अब जो है जहाँ पर जो हिमालयंस हैं बेसिकली जो समर मानसून है उसको इंटरसेप्ट करती हैं, वहाँ पे रेनफॉल जो है वो कम होती है। तो जिस वक्त जो है वो हवा नीचे से आती है और फॉरेस्ट में से होकर आएगी तो वो कूल होकर आएगी, क्योंकि फॉरेस्ट में बहुत सारे दरख्त हैं, उनके पत्ते हैं, पत्तों के स्टोमेटाज हैं, वहाँ से जो है वो वाटर वेपर्स निकले हुए हैं, तो वो उसके साथ जो है वो कूल होकर ऊपर की तरफ आएगी। जब वो कूल होकर ऊपर की तरफ आएगी तो ऊपर तो है ही स्नो, तो जो स्नो है उसकी जो मेल्टिंग है वो स्लो डाउन हो जाएगी। लेकिन जब हमने वो वहाँ से जो है वो डिफॉरेस्टेशन कर दी है अपने पर्पसेस के लिए, इंसान ने इंटरवीन कर दिया है एक नेचर के इकोसिस्टम के अंदर, तो उसने नेगेटिव इम्पैक्ट जो है वो इस इकोसिस्टम के ऊपर एक ओवरऑल डाला है। वो कैसे कि नीचे से जो हवा आ रही है वो चूँकि वहाँ पे फॉरेस्ट नहीं है तो वो गर्म हवा ऊपर की तरफ आती है और वो गर्म हवा की वजह से जो स्नो है वो ज़्यादा तेज़ी के साथ मेल्ट होगी। अब ज़्यादा तेज़ी के साथ मेल्ट होने की वजह से समर में वो बहुत ज़्यादा पानी जो है वो दरियाओं में आता है, वो सैलाब का बायस बनता है, वो उन एरियाज़ में भी जो है एग्रीकल्चर लैंड जहाँ पे उनकी फसलें हैं उनको भी ख़राब करने का बायस बनता है। इसका मतलब है कि ह्यूमन इंटरफेरेंस जो है वो इकोसिस्टम का बैलेंस जो है उसको ख़राब करेगा, उसको नेगेटिव जो है वो इम्पैक्ट देगा। तो डिफॉरेस्टेशन जो है वो पहला स्टेप है हमारे इस एक जो ग्लोबल क्लाइमेट चेंज है जिसमें टेम्परेचर जो है वो राइज़ हो रहा है और जो स्नो है वो जो है वो आहिस्ता आहिस्ता ज़्यादा पिघल रही है। तो ये हम एक छोटे से इसी लेवल के ऊपर देख सकते हैं कि हमने डिफॉरेस्टेशन की है तो हमारे इकोसिस्टम के ऊपर उसका नेगेटिव जो है वो इम्पैक्ट जो है वो आया है। सॉइल एलुवियल है, सॉइल जो है वो फर्टाइल है, लेकिन उसकी फर्टिलिटी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता कम जो है वो होती जाएगी, क्योंकि सॉइल जो है उसमें से मॉइस्चर निकल जाएगा, वो ड्राई अप ज़्यादा होगी। और अगर पानी बहुत ज़्यादा आ गया है तो वो जो है बजाय ये कि वो उसमें सीपेज हो जाए, उसमें वो ठहर जाए पानी, क्योंकि रूट्स जो हैं वो उसको पानी को जो है वो विद होल्ड कर लेंगी, उस सैलाब को रोक लेंगी। लेकिन अब जब डिफॉरेस्टेशन कर दिए, दरख्त हमने निकाल दिए, तो वो वहाँ पे जड़ें नहीं हैं जो कि उस पानी को, उस सैलाब को रोक सकें। तो इंसान की इंटरवेंशन ने जो है वो इस जो इकोसिस्टम है उसके बैलेंस को जो है वो ख़राब किया है। नो फॉरेस्ट तो हमारे पास जो है वो सॉइल की मेल्टिंग जो है वो ज़्यादा तेज़ी के साथ होगी और हम अपनी जो है वो एक जो नेचुरल सस्टेनेबल सोर्स है वाटर का, उसको बहुत तेज़ी से ख़त्म करने का बायस भी बनेंगे। इससे टेम्परेचर उस जो है वो एरिया का वो इंक्रीज़ हो जाएगा। बहुत सारी जो चीज़ें हैं जो हमने पहले अब एक्सपीरियंस नहीं की होंगी वो डेफिनेटली हमारे सामने जो है वो आएंगी। इंसान के बहुत सारे रिसोर्सेज जो हैं वो इस चीज़ को जो है वो मैनेज करने के अंदर लगेंगे कि वहाँ इंसानी ज़िंदगी वहाँ पे जो है वो किस तरह से सस्टेन करें इन तमाम जो है वो हैज़र्ड्स को रखते हुए। तो इंसान जो है अगर अपने वसाइल के जो है वो अकॉर्डिंगली, अपने रिसोर्सेज के अकॉर्डिंगली जो है वो तमाम चीज़ों के साथ चले तो फिर इकोसिस्टम में इतनी ज़्यादा जो है वो एब्रप्ट चेंजेस जो हैं वो नहीं आएंगी और हम जो कुदरती आफात हैं उनसे जो है वो हम बच सकेंगे। जहाँ पे इंसानी ज़िंदगी है वो वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो बच जाएंगी।